अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हीना और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में फिर से हाजिर हूं एक न्यू टेस्टिमनी के साथ। क्या आप भी इनफर्टिलिटी फेस करते हुए कई डॉक्टर्स के धक्के खा चुके हैं? आईयूआई आईवीएफ जैसा प्रोसीजर भी आपका फेल हो गया है, लाखों रुपए खर्च करके भी आपके घर गुड न्यूज़ नहीं आई है, प्रेगनेंसी आपको कंसीव नहीं हुई है, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। इनफर्टिलिटी के पीछे वैसे बहुत से कारण होते हैं। कभी महिलाओं में प्रॉब्लम पाई जाती है तो कभी पुरुषों में प्रॉब्लम पाई जाती है। महिलाओं में सबसे ज़्यादा कॉमन पाए जाने वाला एक प्रॉब्लम है लो एएमएच, यानी अंडे की संख्या कम होना। ये अंडे की संख्या उम्र से रिलेट करती है। जैसे जैसे महिलाओं की उम्र बढ़ती है वैसे वैसे अंडे की संख्या कम होती है और अंडे की गुणवत्ता यानी क्वालिटी भी ख़राब होती है, जिसके कारण जब लो एएमएच की पेशेंट डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो डॉक्टर सीधे सीधे इनको आईवीएफ करवाने की सलाह देते हैं, वो भी डोनर एग के थ्रू, और नेचुरल ट्रीटमेंट देना प्रेफर नहीं करते। उनमें से ही मेरी एक पेशेंट है सुषमा, जो हैदराबाद की रहने वाली है। इनकी एज 31 है। ये पिछले 3 सालों से इनफर्टिलिटी फेस कर रही थी। लगभग इन्होंने 6 डॉक्टर्स को दिखाया। इनका एएमएच था 0.09। हर एक डॉक्टर ने इनकी रिपोर्ट देख के इनको यही सलाह दी कि आप आईवीएफ ही करवाइए, क्योंकि नेचुरली प्रेग्नेंट होना आपके लिए संभव नहीं है और आपको आईवीएफ में भी डोनर एग ही लेना होगा। मेरी पेशेंट काफ़ी डिप्रेशन में चली गई थी, क्योंकि इन्होंने ये कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी कम उम्र में इनको मेनोपॉज आ जाएगा, इतनी कम उम्र में एएमएच लो हो जाएगा और ये कभी माँ नहीं बन पाएंगी। आप में से बहुत से लोग मुझे नीचे कमेंट करके ये पूछते हैं कि इतनी जल्दी मेनोपॉज कैसे आ सकता है। आप यकीन नहीं मानेंगे, मेरे पास ऐसे भी पेशेंट आते हैं जो 20, 21, 22 साल में मेनोपॉज में चले जाते हैं। मेनोपॉज यानी कि आपकी जो अंडे की संख्या है वो कम होना। अंडे की संख्या तभी कम होती है जब जैसे जैसे महिलाओं की उम्र बढ़ती है वैसे वैसे अंडे की संख्या कम होती है। लेकिन कुछ ऐसी चुनिंदा महिलाएं होती हैं जिनका जन्म से ही एग रिजर्व कम होता है, इसलिए जब वो बड़ी होती है, जब उनकी माहवारी शुरू होती है तो बहुत तेज़ी से उनके अंदर अंडे की कमी पाई जाती है और बहुत जल्दी ही उनको लो एएमएच का प्रॉब्लम आ जाता है। तो एएमएच लो होना ये किसी भी एज में हो सकता है। सुषमा को भी 31 की उम्र में मेनोपॉज हो गया था, 0.09 इनका एएमएच था। हर डॉक्टर ने इनको जवाब दे दिया था और हाथ खड़े कर दिए थे कि आप कभी माँ नहीं बन सकते। उसी बीच में इनकी एक फ्रेंड से इनकी मुलाकात हुई और इन्होंने अपना सारा केस उसके सामने शेयर किया। इनकी फ्रेंड हमारी रेगुलर व्यूअर रह चुकी है और हमारे ट्रीटमेंट से कंसीव भी कर चुकी है। इनकी फ्रेंड ने इनको हमारे चैनल के बारे में रेकमेंड किया। रिकमेंडेशन के द्वारा इन्होंने हमारा चैनल देखा। काफ़ी पॉजिटिव फीडबैक देखने के बाद ये भी काफ़ी इंस्पायर हुई और इन्होंने मुझे डायरेक्टली कंसल्ट किया Telephonic Consultation के थ्रू 2020 में।
2020 में जब इन्होंने कंसल्ट किया तो मैंने इनको ट्रीटमेंट शेयर किया। वो ट्रीटमेंट इन्होंने रेगुलर बेसिस पे पूरे मोटिवेशन के साथ फोर मंथ तक फॉलो किया, यानी चार महीने तक फॉलो किया एंड चार महीने के अंदर अंदर इनको प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। सुषमा ने वो कर दिखाया जो डॉक्टर्स के लिए नामुमकिन था। जब ये अपनी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट लेके डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर भी हैरान थे कि आपने इतने कम एएमएच में नेचुरली कैसे कंसीव किया, ये संभव ही नहीं है। तो हमारे लिए भी एक प्राउड मोमेंट है कि इतने कम एएमएच में इतने क्रिटिकल कंडीशन में लोग कंसीव कर रहे हैं जहाँ पे डॉक्टर ने उम्मीद ही ख़त्म कर दी थी। तो आइए मैं सबसे पहले आपको सुषमा की टेस्टमनी शेयर करती हूँ।
हाय हीना मैम, मेरा नाम सुषमा है एंड मैं हैदराबाद में रहती हूँ। मेरा एज थर्टी वन है और मुझे लो एमएच की प्रॉब्लम थी। मेरा एम एच ज़ीरो पॉइंट नाइन था, जिसके वजह से मेरे एग्स प्रॉपर नहीं बन रहे थे। मैंने डॉक्टर से भी कंसल्ट किया एंड डॉक्टर ने बोला कि मुझे नॉर्मली प्रेगनेंसी नहीं आ सकती, मुझे आईयूआई या फिर आईवीएफ का हेल्प लेना पड़ेगा। बट तभी मेरे फ्रेंड ने मुझे आपका चैनल के बारे में बोला। इमीडिएटली मैंने आपके आपको कंसल्टेशन लिया एंड मैंने आपके आपने मुझे टिप्स दिए। मैंने आपके टिप्स जैसे कि फिटकरी water, fertility massage, black raisin water, saunf water, chia seeds, soak almonds, women's drink, Lodhra powder, yoga and walk सब कुछ रेगुलरली किया। मैंने पूरे फोर मंथ्स तक किया एंड फोर्थ फिफ्थ मंथ में मुझे कंसीव हो गया। आज मुझे बेबी बॉय पैदा हुआ है। Thank you so much for helping helping me. And मैं सबको एक बात कहना चाहती हूँ कि आप लोग वन मंथ ट्राई करके ऐसा मत सोचिएगा कि आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। It will take time, time लगता है सबके लिए। मुझे भी टाइम लगा, लेकिन मैंने कोशिश कोशिश करते गई, मैं हार नहीं मानी। Thank you so much Heena ma'am for your tips.
Friend, आप देख सकते हैं सुषमा ने कितनी ब्यूटीफुली अपनी टेस्टमनी आपके साथ शेयर की है कि हर डॉक्टर ने इनको आईयूआई और आईवीएफ करवाने की ही सलाह दी थी, लेकिन वो सब ना करवाते हुए इन्होंने नेचुरल चीज़ों को फॉलो किया और प्रेगनेंसी भी कंसीव की। तो लो एएमएच के पेशेंट भी कंसीव करते हैं और हेल्दी बेबीज़ को डिलीवर करते हैं। मेरे पास दिन भर में लो एएमएच के बहुत सारे पेशेंट आते हैं, उनका एक ही क्वेश्चन होता है कि क्या इतने कम एएमएच में हम नेचुरली कंसीव कर सकते हैं, क्या हमें आईवीएफ ही करवाना होगा। बहुत से लोग तो आईवीएफ करवा के भी आते हैं, उनका फेल हो जाता है तो उनकी उम्मीदें टूट जाती है कि शायद वो कभी माँ नहीं बन सकते। लेकिन हमारे चैनल पे मैंने हिट पे हिट टेस्टमनी दी है। लोगों ने 40 की एज में कंसीव किया है, लो एएमएच की कंडीशन में कंसीव किया है, मेनोपॉज में कंसीव किया है, बच्चों को डिलीवर तक किया है। आप खुद देख सकते हैं सुषमा ने लो एएमएच जैसी मेनोपॉज कंडीशन में एक हेल्दी बेबी बॉय को जन्म दिया है।
तो जब सुषमा कर सकती है तो आप क्यों नहीं कर सकते? अगर आप भी मेनोपॉज पेशेंट है या लो एएमएच पेशेंट है तो डेफिनेटली आप उम्मीद मत खोइए, अपनी लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने की कोशिश करिए, अच्छे से अच्छे डॉक्टर को मिलिए ताकि आप भी जल्द से जल्द माँ बन सके। सुषमा को मैंने क्या ट्रीटमेंट दिया था मैं आपके साथ वो भी शेयर कर रही हूँ। मैंने इनको ब्लैक रेजिन वाटर शेयर किया था, फेनल टी दी थी, fertility massage, chia seed soaked almond, woman special smoothie, Lodhra powder, yoga and walking दिया था एटलीस्ट थर्टी मिनट के लिए। ये सारी चीज़ें रेगुलर बेसिस पे इन्होंने फोर मंथ तक फॉलो की डाइट प्लान के साथ में। एंड इनके हस्बैंड को केसरी कल्प च्यवनप्राश एंड मक्का रूट दिया था। फोर मंथ के ट्रीटमेंट में इन्होंने नेचुरली प्रेगनेंसी कंसीव कर ली, एक हेल्दी बेबी बॉय को डिलीवर किया। साथ ही में आप heena health एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आपको free diet chart, ovulation calculator and daily motivate रहने के लिए success story मिलती है। जिस तरीके से सुषमा ने मुझे कंसल्ट किया, अगर आप भी मुझे कंसल्ट करना चाहते हैं तो पूरे देश भर से आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और आप Telephonic Consultation के थ्रू मुझसे बात करके ट्रीटमेंट ले सकते हैं। आपकी स्क्रीन पे दो नंबर फ्लैश हो रहे हैं और एक ईमेल आईडी फ्लैश हो रहा है। इस पे आपको सिंपली व्हाट्सअप करना है, I want appointment. आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड करेगी। ध्यान रखिए ये कॉलिंग नंबर नहीं है, इसलिए आपको सिर्फ व्हाट्सअप करना है और ये एक पेड कंसल्टेशन है। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।